Hello friends, welcome to A24 knowledge official YouTube channel. तो आज हम आपके सामने आए हैं एक न्यू जॉब डिटेल के साथ कि RRCAT ने निकाली है रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन, जो कि है आपके UDC driver और वर्क असिस्टेंट पोस्ट के लिए। तो RRCAT है क्या एक्चुअली? तो ये है Raja Ramanna centre for advance technology. इसमें जो आपकी वैकेंसीज निकाली गई हैं वेरियस पोस्ट के लिए, इसे आप कर सकते हैं अप्लाई ऑनलाइन, जिसकी लास्ट डेट रहेगी 10/9/2018। तो ये जो नोटिफिकेशन आया है तो क्या है इसके अंदर, क्या है इसकी फुल डिटेल, तो आइए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, RRCAT की ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके पोस्ट डिटेल की। तो यहाँ पर जो वैकेंसी है आपकी UDC post के लिए है, जिसमें आपकी 9 वैकेंसीज निकाली गई हैं। आपके पास एजुकेशन में बात करते हैं तो डिग्री होनी चाहिए 50% मार्क्स के साथ, और डिजायबल कंडीशन है कि अगर आपके पास मिनिमम स्पीड जो है आपकी टाइपिंग में इंग्लिश के अंदर 30 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। इसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं तो लेवल फर्स्ट टेस्ट और लेवल 2 टेस्ट आपका यहाँ पर होगा। लेवल फर्स्ट टेस्ट में आपके general English, general knowledge, general intelligence, reasoning और क्वांट से रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे। और लेवल 2 जो है वह आपका English language and comprehension descriptive type paper होगा। लेवल फर्स्ट जो है आपका सिर्फ क्वालिफाइंग एग्जाम है, इसको क्वालिफाई करने वाले कैंडिडेट को ही लेवल 2 एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा और लेवल 2 एग्जाम के बेस पे ही आपका इसमें सिलेक्शन होगा। मिनिमम जो एज है वो 18 से 27 साल रखी गई है। SC ST OBC को जो छूट मिलती है सेंटर वाइज वो आपको यहाँ मिलेगी। यहाँ पर आपको जो है सैलरी दे रखी है 25,500 रुपए मंथली की। उसके बाद नेचर ऑफ ड्यूटीज भी आपको यहाँ पर दे रखे हैं। सेकंड पोस्ट है जो है आपकी ड्राइवर की, जिसमें आपकी जो है 4 पोस्ट निकाली गई हैं। 10वीं पास होना आपका अनिवार्य है, आपके पास जो है लाइसेंस होना चाहिए हैवी व्हीकल ड्राइविंग का, और साथ साथ आपके पास जो है कम से कम 2 व्हीलर चलाने का जो है कम से कम लाइसेंस तो होना ही चाहिए। उसके बाद बात कर लेते हैं एक्सपीरियंस की, तो कम से कम आपके पास 3 साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगा गया है। लेवल फर्स्ट टेस्ट जो है आपका, इसमें रिटन टेस्ट है जो कि आपका general knowledge, general English, arithmetical और मोटर व्हीकल एक्ट से रिलेटेड आएगा। और लेवल 2 जो है वो ड्राइविंग टेस्ट आपका यहाँ पर होने वाला है। इसमें जो आपका प्रोसेस है वो आपका लेवल फर्स्ट और लेवल 2 की मार्किंग पे होगा, जिसमें आपका कम से कम 50% मार्क्स जो है जनरल OBC और SC ST और OBC को 40% मार्क्स कम से कम यहाँ प्राप्त करने होंगे। 18 से 27 साल आपकी उम्र यहाँ भी रखी गई है। पे जो है आपका 19,900 रुपये मंथली रहने वाला है। बात करते हैं नेचर ऑफ ड्यूटीज की, तो यहाँ पर आपको डिटेल दे रखी है कि आपका जो ड्यूटीज है वो आपकी क्या रहेगी। और जो थर्ड पोस्ट है वर्क असिस्टेंट की, इसमें आपका 10वीं पास होना अनिवार्य है, पर इसमें जो 2 पोस्ट निकाली है वो आपकी है डिसेबल पर्सन के लिए। तो एक हियरिंग का है, एक लो विजन का है, ये 2 कैंडिडेट ही जो है वो इसको फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यहाँ पर भी सिलेक्शन प्रोसेस जो है आपका लेवल फर्स्ट और लेवल 2 बेस पर रहने वाला है। एज जो है 18 से 37 साल जो है रखी गई है। पे आपका यहाँ पर भी 18,000 रुपये रहने वाला है। तो ये 3 वैकेंसी जो है यहाँ पर इन्होंने निकाली है 3 पोस्ट वाइज। अगर आप एक से ऊपर पोस्ट भरना चाहते हैं और एलिजिबल है भरने के लिए तो आप उसको भर सकते हैं, बशर्ते आपको अलग अलग आवेदन इसका करना होगा। उसके बाद बात कर लेते हैं इसके ट्रैवलिंग अलाउंस की, तो SC ST candidate को जो रिटन टेस्ट है उसके लिए जो है ट्रैवलिंग अलाउंस मीन्स मिलने वाला है, उसके एडमिट कार्ड के साथ उसको जो है टिकट मिलेगी आने जाने के लिए, जो कि शॉर्टेस्ट जो रूट होता है रेलवे का उसके हिसाब से। इसके बाद है क्लोजिंग डेट जो कि 10/9/2018 जैसा मैंने आपको पहले बताया ये रहेगी, तो उससे पहले ही आपको इस फॉर्म को फिल करके अप्लाई करना होगा। इसका जो ऑनलाइन अप्लाई का लिंक है वो आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि फॉर्म भरने से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम यदि आपको आती है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी जॉब रिलेटेड कुछ जानकारी जो मैंने आपके साथ शेयर की। यदि आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और देखते रहिए A24 knowledge. And the last, thanks for watching.